हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं हमारा अभी का tutorial, that is contribution of Bismarck in the unification of Germany. यानी कि बिस्मार्क का क्या क्या कंट्रीब्यूशन रहा है जर्मनी के यूनिफिकेशन में, उसके बारे में। बिस्मार्क के बारे में आप इतनी सी बात जान लीजिए कि इनका जो बर्थ हुआ था वो बर्लिन में हुआ था और uh, इनको 1864 61 में जो जर्मनी के शासक थे, यानी कि वहाँ के जो एम्परर थे विलियम फर्स्ट, उन्होंने क्या कहा कि इनको प्राइम मिनिस्टर बनाया था, जिसे वहाँ पे कहा जाता है चांसलर। हम यहाँ पर कहते हैं प्राइम मिनिस्टर और वहाँ पर इस पोस्ट को क्या कहा जाता है, चांसलर कहा जाता है। इनको वहाँ पे चांसलर बनाया गया और उसके बाद इन्होंने ये डिसाइड कर लिया कि मुझे क्या करना है, जर्मनी को यूनाइट करना है और एक अच्छी सी कंट्री बनानी है जो हम बना सकते हैं ईजी गोइंग। जो छोटी मोटी कमियाँ हैं उनको अगर हम दूर कर दें तो हम क्या कर सकते हैं, जर्मनी को यूनाइट कर सकते हैं। और इसके लिए जो पॉलिसी इन्होंने अपनाई वो थी आयरन और ब्लड की पॉलिसी। आयरन और ब्लड की पॉलिसी जो थी वो इन्होंने अपनाई थी, ठीक है। ब्लड कहने का मतलब सीधा सा है कि क्या हो, सिर्फ डिप्लोमेसी से काम नहीं चलेगा, सिर्फ कूटनीति और राजनीति से काम नहीं चलेगा, क्या करना पड़ेगा, थोड़े बहुत लड़ाई झगड़े और युद्ध भी करने पड़ेंगे। क्योंकि ये वर्ल्ड की राजनीति को बहुत अच्छे से जानते थे, इससे पहले ये ब्रांड एम्बेसडर रह चुके थे फ्रांस में, तो इनको काफ़ी आइडिया था कि वर्ल्ड में एक्चुअली चल क्या रहा है। यानी कि हर जगह इनको लग रहा था कि यार देश जो हैं अपनी गुलामी की जंजीरों से आज़ाद होने की कोशिश कर रहे हैं, हर कहीं पर रेवोल्यूशन हो रहे हैं, जब सब जगह हो सकता है तो भाई हमारे जर्मनी में क्यों नहीं हो सकता, ऐसे इनकी थिंकिंग थी। क्या क्या करेंगे ये, ये क्या करेंगे, वॉर लड़ेंगे किसके साथ भाई, डेनमार्क के साथ। और उस वक्त ट्रीटी कौन सी होगी, गेस्टाइन की। ऑस्ट्रिया और पर्सिया, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया और पर्सिया, ट्रीटी कौन सी, प्रेग की। फ्रैंको पर्सियन वॉर ट्रीटी कौन सी, फ्रैंकफर्ट की। बस ये तीन ही इंसिडेंट आपको याद करना और जर्मनी क्या हो जाएगी, यूनाइट हो जाएगी, ठीक। चलते हैं आगे। आ, ये लीजिए, ये है आपका मैप, किसका, जर्मनी का। क्या क्या देखना है आपको, एक तो देखो कि इसके नॉर्थ में कौन है भाई, ये देखो डेनमार्क दिख रहा है, ठीक है। फिर इस साइड में देखो कौन है, फ्रांस है। इसके नीचे मैं बता दूं क्या है, इटली है और ऑस्ट्रिया है। पड़ोसियों के बारे में जानना बड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि देश अगर बन रहा है तो पड़ोसियों को तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगी ही होगी, या तो हम पड़ोसियों से लेंगे या पड़ोसियों से झगड़ेंगे। और सही बात यही है कि इन तीनों से झगड़ के ही ये क्या करेगा, अपनी जर्मनी को यूनाइट करने का काम करेगा। इसके अलावा स्पेन वगैरह एक दो चीज़ें और आपको थोड़ी बहुत ध्यान में रखनी है। ये देखो ऑस्ट्रिया का नाम आपको दिख ही रहा है, नीचे इटली है जो इस मैप में दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन इटली इसके जस्ट नीचे ही आ रहा है, जिसका यूनिफिकेशन हम अभी आगे वाले वीडियोस में देखेंगे, उसको भी हमें साथ में ही पढ़ना है। दोनों का लगभग अगर साथ एक ही टाइम पीरियड है, पहले इटली यूनाइट होता है और बाद में जर्मनी यूनाइट होता है। कैसे हो रहा है उसको हम लोग देखेंगे। आगे चलते हैं। ये आपका डेनमार्क पर्सियन वॉर, क्या रीज़न थे इस वॉर के, एक छोटी सी नज़र डाल देते हैं। देखो हॉल्स्टेन और श्लेस्विग, ये दो जगह है, ठीक है। मैप में मैं आपको दिखा चुकी हूँ, नॉर्थ साइड में है ये जगह। इन दोनों के ऊपर किसका कंट्रोल था? डेनमार्क का कंट्रोल था। लेकिन एक ट्रीटी हुई थी नाइनटीन सॉरी 1852 में, लंदन की ट्रीटी के नाम से जाना जाता है उसे। उस ट्रीटी में ये कहा गया था कि ये दोनों जो हैं प्लेसेस, ये डेनमार्क के अंडर में तो रहेंगे लेकिन डेनमार्क के मैप का हिस्सा नहीं होंगे, यानी कि पूरी तरह से डेनमार्क में शामिल नहीं होंगे। लेकिन डेनमार्क ने क्या किया था, डेनमार्क का जो शासक था यानी कि जो एम्परर था, उसने क्या किया 1863 में क्या किया, इन दोनों पे अपना अपना कंट्रोल कर लिया, इनको अपनी आ, मतलब स्टेट बता दिया है ना, इन पे एक तरह से देखा जाए तो अधिकार पूरा पूरा कर लिया। यही बात किसको नहीं जची, आपके बिस्मार्क को नहीं जची। उसने बोला कि भाई अब तो पंगा हो ही जाए, मौका मिल गया है, क्यों ना हम लोग डेनमार्क पे सीधा सीधा वॉर कर लें, क्योंकि एक मौके की तलाश थी और वो मौका किसने दे दिया, डेनमार्क ने ये मौका इनको दे दिया। मौके का फ़ायदा उठाया और कब 1864 में इन दोनों के बीच में क्या हो गया, युद्ध हो गया। बिस्मार्क का देखो आप माइंड कहाँ काम करता है। बिस्मार्क ने इसके लिए क्या किया, ऑस्ट्रिया से हेल्प ली। किससे ली? ऑस्ट्रिया से। अकेला नहीं भिड़ा। देखो ऑस्ट्रिया से हेल्प लेने से उसका फ़ायदा क्या हुआ कि एक तो वर्ल्ड में उसकी इमेज ये बनी कि हाँ वो अपने पड़ोसियों को साथ लेके चल रहा है, लेकिन उसके साथ कुछ अन्याय हुआ इसलिए उसने लड़ाई की। तो एक बंदे की हेल्प लेने से उसको ये फ़ायदा हुआ। ऑस्ट्रिया की हेल्प से क्या किया इसने, डेनमार्क से लड़ाई की और डेनमार्क की जो दो प्लेसेस थे जिनकी वजह से लड़ाई होनी थी, ये दोनों प्लेसेस किसके अंडर में आ गए भाई, तो पर्सिया और ऑस्ट्रिया के अंडर में आ गए। अब लड़ाई तो जीत ली, अब दावेदार हैं दो, बटेगा कैसे, बंटवारा भी तो होना ज़रूरी होता है ना साहब। इस बात पे थोड़ी बहुत क्या हो गई, दोनों के बीच में ठन गई। फाइनली एक ट्रीटी हुई और ट्रीटी का नाम क्या दिया गया, गैस्ट्रेन की ट्रीटी। इस ट्रीटी में क्या क्या हुआ देखो, देखना है हमें कि इस ट्रीटी में क्या है। एक तो यह है कि पर्सिया, एक तो यह है कि पर्सिया पे किसका कंट्रोल होगा आपके, पर्सिया किस पे कंट्रोल करेगा, स्लेस्विग पे कंट्रोल करेगा। दूसरा क्या, ऑस्ट्रेलिया का कंट्रोल किस पे होगा, हॉल्स्टेन पे होगा, ठीक। फिर क्या है, पर्सिया ने खरीदा किसकी हेल्प से, ऑस्ट्रिया की हेल्प से। किसको खरीदा भाई, तो लोवेनबुर्ग को खरीदा। लोवेनबुर्ग रहेगा किसके पास, पर्सिया के पास। खरीद के किसने दिया, ऑस्ट्रेलिया ने एक तरह से, सॉरी ऑस्ट्रिया ने एक तरह से इनको खरीद के दिया। और क्या हुआ, पर्सिया को राइट मिल गया किस बात का, कैनाल बनाने का, यानी कि नहरें वगैरह बनाने का, टेलीग्राफ का वगैरह, इस तरह की चीज़ों का इनको राइट मिल गया हॉल्स्टेन से दूसरी जगह या स्लेस्विग वगैरह पे भेजने का, ठीक है। और क्या मिला इनको, जर्मन कॉन्फेडरेशन नेवी, यानी कि नेवी को आ, क्योंकि हमने मैप में भी देख लिया कि आसपास राइन नदी का एरिया है, तो वहाँ पे इनको राइट मिल गया कि ये अपनी नेवी वहाँ पर रख सकते हैं। उसके अलावा इनको हेडक्वार्टर बनाने का राइट मिल गया। इस तरह से इनको कुछ इन दोनों के बीच में कुछ स्पेशल बातें हुई, कुछ ट्रीटी हुई। आपके लिए जो स्पेशल ट्रीटी है वो कौन सी है जो आपको याद रखनी है, स्पेशली इन सबको याद रखना है, जिसमें ये दोनों सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि स्लेस्विग किसके पास रहा, पर्शिया के पास, और हॉल्स्टेन किसके पास रहा, ऑस्ट्रिया के पास। ठीक, देखो ये जो स्टोरी है ना बहुत बड़ी है, लेकिन हमें इसको थोड़ा शॉर्ट में ही पढ़ना पड़ेगा, इतना लेंथी हम नहीं जा सकते, क्योंकि हमारा जो क्वेश्चन होगा वो कितने मार्क्स का होगा, फोर मार्क्स का होगा, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको आंसर देना है। इतना ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो समझ लो आपने ऐसे टाइप का क्वेश्चन कर लिया, तो आप फोर मार्क्स पे लगे रहें, उसके हिसाब से करें। नेक्स्ट चलिए आप ऑस्ट्रिया पर्शियन वॉर। पहले बिस्मार्क ने क्या किया, ऑस्ट्रिया से मिलकर किससे युद्ध किया भाई, डेनमार्क से, और उसको रास्ते से हटा दिया और वो एरिया अपने अंडर में कर दिया। अब ये क्या करेगा, ऑस्ट्रिया से लड़ाई करेगा, और इसमें न्यूट्रल कौन रहेगा, फ्रांस। फ्रांस को बोलेगा भाई आप शांति से बैठे रहो, हम क्या करेंगे आपको राइनलैंड वाला एरिया आपके सपोर्ट कर देंगे, आप बीच में ना पड़ना, हमारे और ऑस्ट्रिया के बीच में जो लड़ाई चल रही है उसको चलने देना। फ्रांस ने कहा ठीक है भाई, बैठे बैठाए खीर खाने को मिल रही है, मुझे क्या दिक्कत है, तो मैं बीच में ना पड़ूंगा। ऑस्ट्रिया और डेनमार्क सॉरी पर्शिया को आपस में लड़ने दो, कौन सा फटाफट लड़ लेंगे, टाइम लगेगा तब तक देखा जाएगा। ठीक, तो ये आपके वो स्टेप लिखे हुए हैं जिसकी वजह से ये सारा होना है। 1866 में क्या हुआ, ऑस्ट्रिया पर्शिया वॉर हुआ। ये आपके प्लेसेस के नाम दे रखे हैं जो बाद में हैंडओवर कर दिए जाएंगे किसको, पर्शिया को, क्योंकि पर्शिया तो क्या कर लेगा, यहाँ पे भी जीत जाएगा ऑस्ट्रिया से भी। पहले डेनमार्क को हराया, अब ऑस्ट्रिया को हराया। देखने वाली बात क्या है, ट्रीटी, प्रेग की ट्रीटी जो है, ट्रीटी ऑफ प्रेग, इसमें आपको तीन पॉइंट है, बहुत छोटे छोटे पॉइंट है, याद रखना है। ट्रीटी साइन हो गई है भाई, और क्या हो गया, ये दोनों जगह जो थी वो दोनों जगह किसको हैंडओवर हो गई है, आपके पर्शिया को हो गई है। उसके बाद भी जो बीच वाला एरिया है काफ़ी हद तक, वो एरिया भी किसको हैंडओवर कर दिया गया भाई, पर्शिया को हैंडओवर कर दिया गया। आपको अगर प्लेसेस के नाम ना आए ना बोलने में तो कोई दिक्कत नहीं है, आप ईस्टर्न और western part of Persian state कर लो, सबसे बढ़िया है। अगर इनकेस ऐसा होता है, देखो जो चीज़ें ज़रूरी होती हैं वो तो याद करना ही पड़ेगा, इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, वो तो नाम आपको लिखने ही पड़ेंगे। लेकिन जो आपके एक्स्ट्रा में दे रखे होते हैं उन नामों की जगह आप सीधा सीधा क्या कर सकते हो, उस रीजन का नाम लिख सकते हो। उसके बाद क्या है, वियना वाली ट्रीटी है, और इस ट्रीटी में क्या किया था, वेनिशिया किसको ट्रांसफ़र कर दिया गया, इटली को, क्योंकि ये जो ऑस्ट्रिया से जब ये भिड़ा था तो भिड़ने के लिए इसने हेल्प किसकी ली थी भाई, तो इसने हेल्प ली थी इटली की। और इटली को क्या बोला था कि भाई मैं ऐसा करूँगा, इस लड़ाई के बाद तुमको क्या हैंडओवर कर लूँगा, वेनिशिया हैंडओवर कर लूँगा। यानी कि डेनमार्क से लड़ने के लिए ऑस्ट्रिया से हेल्प ली, और ऑस्ट्रिया से लड़ने के लिए किसकी हेल्प लेगा, इटली की हेल्प लेगा, और ऑस्ट्रिया को हराकर अपने आगे बढ़ेगा। ठीक, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आपका फ्रैंको पर्शियन वॉर।
रीज़न क्या भाई? अब फ्रांस को लगने लगा कि यार जर्मनी तो बड़ा ऊपर आ रहा है यार, बड़े बड़े युद्ध लड़ रहा है और वो तो जीत भी रहा है, पता चला कल मेरे पे भी हमला कर दिया तो क्या करूँगा। तो अब दोनों के बीच में थोड़ा सा मन मुटाव होने लग गया। किसके बीच में? फ्रांस और पर्सिया के बीच में। एक नाम सुना होगा आपने स्पेन का, फेमस है भाई। यहाँ के जो महारानी थी उनको हटा दिया गया वहाँ की जनता के द्वारा, और उन्होंने ये कहा कि जो पर्सिया का राजकुमार है उसको हम क्या करें, यहाँ पर अपना राजा बनाएँ। ठीक, ये उसके दिमाग में चल रहा था। अभी यहाँ फ्रांस का जो राजा था यानी कि नेपोलियन थर्ड, उसको ये बात क्या हो रही थी, जच नहीं रही थी। उसको लगा कि भाई पर्सिया तो स्पेन पे भी पर्सिया का कंट्रोल हो जाएगा, इधर ऑस्ट्रिया वैसे ही दबा हुआ पड़ा है, इटली से उसकी दोस्ती हो गई, डेनमार्क डाउन हो गया, तो मेरे साथ क्या हो जाएगा, मैं भी थोड़ा सा डाउन हो जाऊंगा, तो अब तो युद्ध छेड़ ही दो। तो युद्ध छिड़ गया। किसके बीच में? फ्रांस और जर्मनी के बीच में। कब हो रहा है भाई? तो जुलाई नाइनटीन एटीन सेवेंटी से स्टार्ट हुआ और मई टेन एटीन सेवेंटी वन को ये वॉर आपका ख़त्म हो रहा है। ठीक, तो कुछ महीने आपका ये युद्ध चल रहा है जुलाई से लेकर मई तक। ठीक है, आगे बढ़े। <clears throat> इसमें जो आपके ट्रीटी हुई है, ट्रीटी का नाम क्या है? Treaty of Frankfurt. और ये ट्रीटी क्या कह रही है? ये ट्रीटी कह रही है कि अलास्का और लॉरेन किसको दे दिया जाए भाई? तो ये दे दिया जाए किसको? जर्मनी को। ठीक है, इसके अलावा क्या करना पड़ा? फ्रांस को पे करना पड़ा भाई फाइव बिलियन फ्रांस की जो करेंसी है उसके हिसाब से उनको क्या करना पड़ा, युद्ध में जो एक तरह से नुकसान हुआ जर्मनी का, वो जर्मनी का नुकसान किसने भरा भाई? फ्रांस ने भरा। मतलब देखो फ्रांस को कितना पे करना पड़ा। ठीक है, ये तीन मोटी मोटी बातें आपको याद रखनी है। ठीक, और उसके बाद लास्ट में क्या हो गया, लास्ट में हमारा जो विलियम था वो विलियम क्या बन गया, राजा बन गया, और एक तरह से क्या हो गया आपका जर्मनी पूरी तरह से यूनाइट हो गया। ये हो गया आपके विलियम फर्स्ट का राज तिलक, किस रूप में? जर्मनी के शासक के रूप में, यानी कि एम्परर के रूप में। मेरे हिसाब से इतना काफ़ी है। इतना अगर तुम दो तीन बार इस वीडियो को देख लोगे ना तो तुम्हें याद हो जाना है और कुछ नहीं। अच्छे से देखना इसको, कोई प्रॉब्लम हो एक कमेंट डाल देना, दोबारा इस पे बात कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो ले सकते हो। ये फ्रैंको पर्शियन वॉर की ट्रीटी और सॉरी फ्रैंको पर्शियन वॉर और उससे रिलेटेड ट्रीटी, स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले लो, आप इतने पॉइंट डालोगे तो काफ़ी है। ठीक, फिर ये नेक्स्ट आपका डेनमार्क पर्शियन वॉर, गेस्टाइन की ट्रीटी, ये आपका मैप जर्मनी का, ठीक, जिसकी ट्रीट आप लेना एक मिनट लगेगा, स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक, ये आपको टाइम दे दिया, अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से याद करेंगे, एंजॉय करेंगे, खाओ खेलो खुश रहो, बाय बाय।